पूर्व होना कोई बड़ी बात नहीं है पूर्व तो तब होता है जब काच करताओं के दिल से वो बाहर होंगे आज देख लिए काच करताओं का जो उत्सा है अब तो सीख लेनी चाहिए देखिये काच करताओं को गर्व है ऐसे अनुसासित पार्टी का अनुसासित नेता पर और आज इन्होंने जो मापडंड इस देश में अस्थापित किया तब पार्टी के वैसे लोगों को जो सिर्षपद पर बैठे हुए हैं अब उनको भी सोचना चाहिए और सोचना चाहिए वैसे लोगों को जो कई एक पदों पर एक साथ बैटके पार्टी के अनुसासन की धज्जी उड़ा रहे हैं तो ये सवाल तो उनसे है और काच करताओं के दिल में बसते हैं RCP सर देखिये काच करताओं का उत्साओं आप पर भी कारवाई लेकिन आज बड़ी संख्या में लोग यहां पहुचे हैं अरे इकारवाई नहीं हम जैसे लोगों पर कारवाई करके जो है ना इन लोगों ने अपना नुक्सान किया है मैं तो यही कहूँगा दरिया आप तेरी खैर नहीं बुन्दो ने बगावत कर ली है देखिये अब तो इनके पास पूरा समय है जिम्मेवारिया अधिक थी केंद्र में मंत्री थे तो मंत्राले की जिम्मेवारिया थी अब तो यह फ्री है अब यह निकलेंगे और उसके बाद देखिये season और पास करता है बस बढ़ी संख्या में उनको जो समर्थक है वो यहां मौझद उनका कहना है तो उन्होंने पार्टी के अधिक्ष रहते हुए कारेकरताओं को जोड़ा है यहीं वजह है क्या देख सकते हैं कि बड़ी तादाद में जो है पटना एरपोर्ट पे उनके चाहने वाले जो लोग हैं वो जमा हुए हैं आर्सेपी सिंग को जन्दाद उनाइटेड ने राज्यसभा नहीं भेजा था और उसके बाद उनका जो कारेकाल है वो समाब्थ हुआ और पिर उन्होंने कैबिनेट मंतरी के दरजे से इस्तिफा दे दिया कल उन्होंने बीजेपी के सिनियर नेता धर कार्डी के लोग थो दोнопतली से जुड़े हुए लोग का रहें के पहई हैं के पार्टी महीं रहेंगे और उन्होंने इस पार्टी को सीचा है और कर्था फैल करने वाले लोग यहीं वचा इन को प्रफ़ागत करने के लिए तियार हैं लगतार अजिड के लेवे बरेड़ा है जार नाव करए रहाएं ड़ूर लें